नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं ये डिस्कशन करूंगा एटलीस्ट 7 to 8 company के बारे में और सारे के सारे कंपनीज के ऊपर एक बेस्ट तरीके से स्विंग ट्रेडिंग बना है और किस बेसिस में मैंने इस सारे कंपनीज के ऊपर ट्रेड लिया और मेरा क्या स्ट्रेटेजीज है वो मैं आज आपको सिखाऊंगा। इस वीडियो को प्लीज मिस मत करिए, आपको बहुत कुछ सीखने को जानने को मौका मिलेगा और किस तरीके से स्विंग ट्रेडिंग किया जाता है, किस तरीके से शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग किया जाता है वो मैं इस वीडियो के अंदर सिखाऊंगा। तो इस वीडियो बहुत इंपॉर्टेंस होने वाला है, एक भी मतलब वीडियो को एक पल भी मिस मत करिए, बहुत कुछ आप सीखने को मिलेगा इस वीडियो के अंदर। अगर आप वीडियो को कट कर कर देख रहे हैं तो आपको बहुत सारा चीज सीखने को नहीं मिलेगा। तो चलो देख लेते हैं इस वीक के कौन सा कौन सा कंपनी के ऊपर मेरा ट्रेड बना है जो मैं आपके साथ यहाँ पे शेयर करूँ। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करूंगा, यहाँ पे कोई भी मेरा रिकमेंडेशन वीडियो नहीं है। अगर आपको काम करना है तो इस स्ट्रेटेजीज को फॉलो करने से पहले आपका जो एडवाइजर है उसके साथ बातचीत करके काम करिए। आप पहले एनालिसिस करिए उसके बाद काम करिए। ये मेरा खुद का ट्रेड है, मेरा खुद का एनालिसिस है जो मैं आपको साथ शेयर कर रहा हूँ। तो फर्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है GAIL इंडिया लिमिटेड। देखिए GAIL के बारे में बात करूँ, इस कंपनी के ऊपर क्यों ट्रेड लिया उसके बारे में डिटेल से यहाँ पे नहीं बताऊंगा। अभी मैं बताऊंगा GAIL के ऊपर ट्रेड मैंने कहाँ पे लिया। देखिए GAIL इंडस्ट्रीज के ऊपर एक शानदार तरीके से क्या बना, एक शानदार तरीके से कप विद हैंड पैटर्न्स बना। और कप विद हैंड पैटर्न्स जो बना वो कुछ आज का कप विद हैंड पैटर्न्स नहीं है, एक लंबा सा जर्नी आप देखेंगे 2019 से लेकर स्टार्ट हुआ। तो 2019 से लेकर स्टार्ट हुआ, एक लंबा सा एक कप बना, उसके बाद एक छोटा सा हैंडल क्रिएट हुआ और उसके बाद फाइनली ब्रेकआउट हुआ। अगर ब्रेकआउट लेवल को देखिए, ध्यान दीजिएगा इस चीज को, तो यहाँ पे इस कैंडल ने ब्रेकआउट किया और इस कैंडल ने कंफर्मेशन किया। और ब्रेकआउट के बाद कंफर्मेशन का मतलब क्या है, जो range cup with handle pattern का बना उसके ऊपर कोई भी क्लोजिंग कैंडल चाहिए और उसके ऊपर कोई और एक क्लोजिंग कैंडल चाहिए। तो इस फर्स्ट क्लोजिंग कैंडल को कहा जाएगा ब्रेकआउट और सेकंड क्लोजिंग कैंडल को कहा जाएगा ब्रेकआउट कंफर्मेशन। तो इसके ऊपर एंट्री बनेगा, तो फाइनली इसके ऊपर एंट्री बना और इसका टारगेट जो निकल के आ रहा है एक बहुत बड़ा लंबा टारगेट बनेगा, करीबन 220 रुपीज के आसपास इसका टारगेट बनेगा और टारगेट निकल के आ रहा है करीबन करीबन 66% के आसपास। तो इस ट्रेड के ऊपर जो शानदार तरीके से पैटर्न्स बना उस ट्रेड क्यों लिया, इसके ऊपर मैंने डिटेल्स वीडियो आपको बना के दिया हूँ, जाकर जरूर चेकआउट कर सकते हैं। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करें, उसका नाम है डॉक्टर LALPATHLAB. देखिए डॉक्टर LALPATHLAB इस कंपनी के ऊपर भी एक स्विंग लेवल्स बना, एक स्विंग स्ट्रेटेजीज बना। चलो मैं आपको दिखा ही देता हूँ। यहाँ पे डॉक्टर LALPATHLAB मैं एक बार लिख लेता हूँ। हाँ चलो ठीक है। अभी देखिए इसके ऊपर भी एक स्विंग स्ट्रेटेजीज बना, वो कुछ इस तरीके से है। आप देखेंगे shoulder cum head cum shoulder pattern create हुआ और फाइनली क्या हुआ, इस जगह पे क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ और इस कैंडल ने कंफर्मेशन किया। कंफर्मेशन करने के बाद देखिए कंपनी एक बार नीचे आए, उसके बाद फिर से एक नीचे आए। तो एक बात को याद रखना, जब भी कुछ लेवल्स को ब्रेकआउट करते हैं वो डायरेक्टली टारगेट के नजदीक जाएगा ऐसे होगा नहीं, ऐसे एक दो कंपनी के ऊपर दिखेगा, बाकी कंपनीज के ऊपर आपको वोलेटिलिटी इस तरीके से सिचुएशन दिखेगा। ध्यान देना एक चीज को, जो इसका स्ट्रांगली यहाँ पे जो लेवल्स था, इस लेवल को ब्रेकआउट करने के बाद कंपनी ऊपर तक गया, जब भी नीचे आया उसी रेंज को टेस्ट करके एक हाई वॉल्यूम के साथ कंपनी फिर से वापस जा रहा है। इसका मतलब यहाँ पे एक स्ट्रांगली हाई ग्रोथेबल सिचुएशन आपको देखने को मिलेगा। अभी देखिए कंपनी जो लो बन रहा है, एक रेंज में आपको ड्रॉ करके दूं, इस रेंज के बारे में बात करूं तो देखा जाए तो कंपनी के ऊपर एक जो लो बन रहा है वो लोअर लो नहीं हायर लो बन रहा है। तो जब भी कुछ लो बने कुछ इस तरीके से और वो भी हायर लो, इसका मतलब धीरे धीरे करके वो अप ट्रेंड के हिसाब से ही जाने वाले हैं। तो अभी यहाँ पे मैं तो इस कंपनी के ऊपर बुलिश हूँ और एक बेस्ट एंट्री मिला। तो आपकी क्या राय है जरूर कमेंट्स करना, क्योंकि इस कंपनी के ऊपर एंट्री मैंने क्यों लिया उसके ऊपर डिटेल्स जानना है तो मुझे कमेंट्स करके जरूर भेजिए। नेक्स्ट जो कंपनी के बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है BAJAJ FINSERV. देखिए BAJAJ FINSERV के ऊपर एक शानदार तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बना। तो इस सॉरी यहाँ पे मैं थोड़ा अलग जगह पे क्लिक कर दिया। देखिए BAJAJ FINSERV के ऊपर जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बना वो कहाँ पे बना, चलो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए BAJAJ FINSERV के ऊपर टेक्निकली चार्ट पैटर्न कुछ इस तरीके से बना। आप यहाँ पे सॉरी यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगा, मैं दूसरे चार्ट पैटर्न में आपको दिखा देता हूँ। हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से cup with handle pattern create हुआ। Finally cup with handle pattern create होने के बाद यहाँ पे क्या बना, बिग कप बना, उसके बाद दो बार हैंडल बना और उसके बाद ब्रेकआउट हुआ। मैं आपको ये भी बोल चुका हूँ जब भी कोई पैटर्न्स में आपको दो बार तीन बार आपको हैंडल पैटर्न क्रिएट देखने को मिले तो सोचना यहाँ पे जो बायर है वो ज्यादा से ज्यादा एक्टिव है अपर साइड में, वो सेलर को सेल नहीं करने दे रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पे जब भी ब्रेकआउट होगा उसका ब्रेकआउट का कंफर्मेशन यहाँ पे देखना चाहिए। तो ब्रेकआउट कंफर्मेशन यहाँ पे हुआ, उसके बाद एक बार रिट्रेसमेंट किया, उसके बाद धीरे धीरे करके अप ट्रेंड में जा सकते हैं, नीचे भी आ सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। ये मार्केट है, इसका कोई गारंटी नहीं है। तो एक प्रेडिक्शन करके आपको हम लोग को चलना पड़ेगा। तो BAJAJ FINSERV आप सभी जानते हैं कितना शानदार कंपनी है, इसको भी एक शानदार ट्रेड बना और ब्रेकआउट भी कंफर्मेशन हो चुके हैं। तो मुझे लगता है एक बड़ा टाइम पीरियड ले सकते हैं, क्योंकि जो कप का जो साइज है उसी बेसिस में यहाँ पे टारगेट का भी साइज रहेगा। तो करीबन 2100 के आसपास इसका मैं टारगेट लेकर चलूंगा और करीबन करीबन 26% के आसपास मेरा टारगेट है। तो ये जितने सारे टारगेट्स के बारे में मैं चर्चा कर रहा हूँ, तो प्लीज इसको मेरे तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है, मेरे बार बार आपको बता रहा हूँ, अगर आपको काम करना है आपका जो एडवाइजर है उसके साथ बातचीत करके ही काम करना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ, उसका नाम है टाटा इलेक्सी। देखिए टाटा इलेक्सी आप सभी जानते हैं टाटा ग्रुप के एक small and mid cap type देखा जाए तो एक IT sector company है और एक बेस्ट कंपनी है मेरे हिसाब से। जिस तरीके से इसका परफॉर्मेंस है उस परफॉर्मेंस को देखेंगे तो कंपनी एक बेस्ट परफॉर्मेंस कंपनी बन चुके हैं। तो इस कंपनी के ऊपर भी अगर मैं टेक्निकली चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ, सॉरी मैं यहाँ पे टेक्निकली चार्ट पैटर्न के ऊपर चले जाऊँ, टाटा इलेक्सी में यहाँ पे लिख के भी देता हूँ। और अभी देखेंगे तो कंपनी के ऊपर एक टेक्निकली चार्ट पैटर्न कुछ इस तरीके से बना, यहाँ पे एक कप बना, उसके बाद एक हैंडल बना और उसके बाद फाइनली ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी अब हो चुके हैं। मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा देता हूँ। आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या हुआ, इस कैंडल ने ब्रेकआउट किया और इस कैंडल ने कंफर्मेशन किया। तो यहाँ पे मुझे कुछ दोस्तों ने कमेंट भी किया, सर ब्रेकआउट होने के बाद मान के चलिए यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ इस लेवल में, उसके बाद कुछ इस तरीके से कैंडल बना, मान लेता हूँ एक ग्रीन कैंडल है, तो क्या इसके ऊपर एंट्री लेना चाहिए? बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पे एक्चुअली क्या बना, एक्चुअली ग्रीन कैंडल से क्लोज मतलब ब्रेकआउट हुआ, और जो ग्रीन कैंडल से यहाँ पे क्लोजिंग दिया इसका मतलब है वो कंफर्मेशन किया बायर ने कि वो अप ट्रेंड में है, ऐसे नहीं कि वो डाउन ट्रेंड में है। और जो ब्रेकआउट हुआ वो भी हाई वॉल्यूम के साथ हुआ, इसका मतलब एक पॉसिबिलिटी है वो अप ट्रेंड जाने का। और अब देखेंगे धीरे धीरे करके वो ऊपर गया, एक स्ट्रांगली रेजिस्टेंस को वो फेस किया, उसके बाद नीचे आने की कोशिश कर रहे हैं, तो मुझे लगता है थोड़ा सा करेक्शन होकर फिर से वो वापस जाने का कोशिश जरूर करेंगे। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम है PATANJALI. PATANJALI फूड्स लिमिटेड, जो कंपनी के ऊपर थोड़ा सा कोर्ट केस भी है, थोड़ा सा कोर्ट के ऊपर मतलब इसका जो ऊपर आरोप लगाया, हर प्रोडक्ट के ऊपर 1 करोड़ का जो पेनल्टी लगाया, उसके बाद भी इस कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा खासा देखने को मिले। और इसीलिए PATANJALI के ऊपर आप देखेंगे तो PATANJALI फूड्स के ऊपर आप टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स जो बना है वो आप देखेंगे तो कुछ शानदार तरीके से बना। सॉरी यहाँ पे नहीं दिखेगा, मैं आपको दूसरे <clears throat> chart pattern में दिखा देता हूँ। आप देखेंगे तो यहाँ पे भी एक क्या बना, कप बना, उसके बाद एक हैंडल पैटर्न क्रिएट हुआ और फाइनली यहाँ पे क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ और इसके बाद ब्रेकआउट कंफर्मेशन भी इस कैंडल के ऊपर हुआ और हाई वॉल्यूम के साथ इस तरीके से ब्रेकआउट कंफर्मेशन हुआ। इसका मतलब हायर पॉसिबिलिटी यहाँ पे देखने को मिल सकता है। देखिए मिल सकता है, मैं ये बात बता रहा हूँ, मिलेगा इसका कोई गारंटी नहीं है। ऐसे नहीं कि मैं कोई मार्केट का भगवान नहीं हूँ कि जब भी कोई ट्रेड बने, जब भी इस तरीके से पैटर्न्स बने उसको मैं कह दूं कि 100% प्रॉफिट मिलेगा, ऐसे होगा नहीं। कोई व्यक्ति अगर आपको बता रहा है कि किसी ट्रेड के ऊपर 100% टारगेट मिल सकता है तो मेरे हिसाब से वो बेकार बात बता रहा है। और इस कंपनी के जो टारगेट में लेकर चल रहा है वो 242 रुपीज़ के आसपास, जो एंटी लेवल से अगर टारगेट तक देखूँ तो 40% के आसपास टारगेट मिलने का चांसेस है। तो इसका कब मिलेगा, क्यों और कहाँ से मिलेगा वो तो पता नहीं, और एंटी लेवल्स तो हो चुके हैं, अभी यहाँ से ऊपर जाएगा क्या नीचे आएगा वो तो डिपेंड करेगा कंपनी के ऊपर। तो नेक्स्ट जो कंपनी उसके बारे में चर्चा करूँ उसका नाम है ADANI POWER. देखिए ADANI POWER अदानी ग्रुप की कंपनी है, इसके ऊपर भी एक शानदार तरीके से मोमेंटम देखने को मिला है, क्योंकि हिंडनबर्ग रिपोर्ट के बाद इस कंपनी का हालत खराब हुआ था और हिंडनबर्ग के रिपोर्ट को जब खारिज किया यूएस मार्केट ने, तब इस कंपनी के ऊपर तेजी और भी ज्यादा देखने को मिला। तो चलो अभी अदानी पोर्ट्स के बारे में बात करूं, माफी चाहता हूँ, ADANI POWER के बारे में बात करूंगा। ADANI POWER के बारे में बात करूं तो इस कंपनी के ऊपर एक टेक्निकली चार्ट पैटर्न्स बना जो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिला। आप देखेंगे दो तरीके से यहाँ पे पैटर्न्स क्रिएट हुआ। एक पहली पैटर्न जो है वो एक रेंज ट्रेडिंग है। वो रेंज ट्रेडिंग का मतलब क्या है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे एक पैटर्न बना, दो कैंडल ग्रीन कैंडल बना और दो कैंडल को मार्किंग मैंने किया, जो टारगेट निकल के आ रहा है करीबन करीबन 29%। जो इस तरीके से जब भी कोई ग्रीन कैंडल कंटिन्यू दिखे तो उसको मार्किंग कर लेना टॉप लेवल और डाउन लेवल तक। और इस तरीके से पैटर्न्स जब बने तब इस तरीके से पैटर्न्स को मार्किंग करने के बाद आपको वेट करना होगा। जब भी नीचे लेवल को टच करेगा तो यहाँ पे एंट्री बनेगा और अपर साइड में इसका टारगेट बनेगा। तो इस लेवल तक आपको इंतजार करना पड़ेगा अच्छा खासा टारगेट पाने के लिए। और ADANI POWER के ऊपर सॉरी मैं एक बार और एक चार्ट पैटर्न दिखा दूँ तो ADANI POWER के बारे में चर्चा करूँ तो आप देखेंगे तो यहाँ पे भी एक शानदार तरीके से जो पैटर्न क्रिएट हुआ वो कुछ इस तरीके से है। कुछ कप बना, उसके बाद एक हैंडल, उसके बाद एक हैंडल बना, फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट कंफर्मेशन हुआ और उसके बाद देखिए कंपनी धीरे धीरे करके आगे बढ़ रहा है। इसका जो टारगेट निकल के आ रहा है मेरे तरफ, मेरे जो टारगेट मुझे देखने को मिला करीबन 680 के आसपास। अगर एंट्री लेवल से टारगेट लेवल तक देखूँ तो 66% के आसपास टारगेट मिलने का चांसेस है। तो आप इस कंपनी के ऊपर आप किस तरीके से सोचते हैं मुझे जरूर कमेंट्स करके बताना। नेक्स्ट जो कंपनी है उसका नाम है हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड, जिसको हम लोग HINDPETRO नाम से जानते हैं। तो इस कंपनी के ऊपर भी एक शानदार तरीके से पैटर्न क्रिएट हुआ, क्योंकि इस कंपनी के ऊपर ट्रेड लेने का जो मेन मकसद है, कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट लगातार इंक्रीजिंग मोमेंटम में देखने को मिला। और जो HINDPETRO जो है, मैं एक बार आपको चार्ट पैटर्न ओपन करके दिखा देता हूँ। HINDPETRO, तो HINDPETRO के बारे में बात करूँ तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक शानदार तरीके से पैटर्न क्रिएट हुआ। दो पैटर्न एक्चुअली क्रिएट हुआ। तो फर्स्ट पैटर्न के बारे में चर्चा करूँ तो यहाँ पे क्या बना, cup with hand pattern, sorry shoulder cum head cum shoulder बना, और दूसरी pattern cup with hand patterns बना, और दोनों को ही ब्रेकआउट किया। और फर्स्ट जो पैटर्न्स बना था उसका टारगेट तो अचीव हो चुके हैं। सेकंड टारगेट जो बनेगा मेरा वो टारगेट कुछ 460 लेवल के आसपास बनेगा। तो एक अच्छा खासा टारगेट लेवल यहाँ पे बन सकते हैं। तो मैं इसके ऊपर कंटिन्यू कर रहा हूँ। आपके क्या राय है इस कंपनी के ऊपर जरूर कमेंट्स करना। जब एंट्री बना था तभी मैंने आपको वीडियो बनाकर शेयर किया था, तो इसलिए बार बार बोलता हूँ इस सारी चीज़ों को सीखने के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि जो जिस तरीके से ये जो टेक्निकली चार्ट पैटर्न है इसको लोग सिखाने के लिए लाखों रुपए का चार्जेस लेते हैं, वही डेटा मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट बता रहा हूँ। और इससे देखिए फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने से लोगों को भरोसा नहीं होता है। अगर आप मेरा पुराना सब्सक्राइबर है तो आपको पता है जब भी कुछ ट्रेड बने तो मैं आपके साथ शेयर किया हूँ और कंटिन्यूसली उसके ऊपर वीडियो में बनाता रहता हूँ जब तक उसका प्रॉफिट और स्टॉप लॉस ना हिट हो जाए, क्योंकि मैं आपको यही सिखाना चाहता हूँ कि पेशेंट के साथ किस तरीके से कंपनी के ऊपर बने रहना होगा। तो नेक्स्ट जो कंपनी है उसके बारे में बात करूँ उसका नाम है कंप्यूटर एज मैनेजमेंट, जिसको हम लोग CAMS नाम से जानते हैं। तो CAMS के ऊपर भी एक शानदार तरीके से टेक्निकली चार्ट पैटर्न बना, वो कुछ इस तरीके से है। आप देखेंगे कप विद हैंड पैटर्न्स बना और फाइनली यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट कंफर्मेशन होने के बाद यहाँ पर रिट्रेसमेंट भी किया। अभी एक शानदार तरीके से इसका टेक्निकली चार्ट पैटर्न बना है और मेरे हिसाब से जो टारगेट मैं लेकर चलूंगा वो 3350 के आसपास मैं इस टारगेट को लेकर चलूंगा और वो टारगेट निकल कर आ रहा है करीबन 24% के आसपास। तो नेक्स्ट जो कंपनी है और लास्ट जो कंपनी है इस वीडियो का वो है INDIGO इंटरग्लोबल एक्चुअली INDIGO जिसका नाम है, एक्चुअली इंटर ग्लोबल एविएशन इस कंपनी का नाम है, तो जो इंडिया के सबसे बड़ा एक एयरलाइंस कंपनी है। तो इस INDIGO के बारे में बात करूँ तो एक बार मैं लिख लेता हूँ INDIGO. तो INDIGO जो एविएशन है उसके बारे में चर्चा करूँ तो कंपनी के ऊपर एक शानदार तरीके से पैटर्न क्रिएट हुआ। सॉरी, यहाँ पे आपको नहीं दिखेगा, चलो यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ INDIGO. तो INDIGO के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे एक पैटर्न शानदार तरीके से क्रिएट हुआ, कुछ इस तरीके से पैटर्न क्रिएट हुआ और फाइनली देखिए उस पैटर्न का टारगेट भी अचीव हो चुके हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं कप विथ हैंड पैटर्न बना और उसके बाद देखिए ब्रेकआउट हुआ, ब्रेकआउट कंफर्मेशन हुआ और इजी तरीके से यहाँ पे 10% के आसपास टारगेट मिल चुके हैं और वो भी सिर्फ 9 दिनों के अंदर अंदर। तो कहने का मतलब है कि ये सारे चीज मैं आपके साथ इसीलिए शेयर किया हूँ क्योंकि आपको पता चले कि किस तरीके से पैटर्न्स बनने में इजी तरीके से टारगेट हो सकते हैं। तो इस सारे पैटर्न्स का जो डिटेल्स है मैं आपको टेलीग्राम में भी शेयर करता रहता हूँ, जाकर टेलीग्राम को भी ज्वाइन करिए, जहाँ पे आपको सीखने के लिए सारे चीज मिलेगा। मेरे तरफ से कोई भी वीडियो में कोई भी रिकमेंडेशन नहीं है। अगर आपको काम करना है तो आप खुद के रिसर्च के हिसाब से और आपका जो एडवाइजर है, आपका जो स्टॉक ब्रोकिंग एडवाइजर है, उसके साथ बातचीत करके काम करिए, ठीक है। ब्लाइंडली किसी के ऊपर भरोसा मत करिए, मेरे ऊपर भी नहीं है, क्योंकि पैसा आपका है, आपको सेफेस्ट जोन में काम करना है तो आपको थोड़ा सा तो मेहनत करना पड़ेगा। बाकी मेरे तरफ से जो डेटा है मैं आपके साथ शेयर किया हूँ। आपके क्या राय है जरूर कमेंट्स करना, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।